So hello guys welcome back to my YouTube channel. तो आज का गेम प्ले काफ़ी ज़्यादा AMAZING होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा हटके एंड काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आज के गेम प्ले में कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें होने वाली है जो आपने कभी नहीं देखी होगी। कभी नहीं का मतलब कभी नहीं, लिटरली कभी नहीं। तो गाइस जैसे कि आप लोग ने मेरा थंबनेल पढ़ लिया होगा कि मुझे क्या बनाना है इसमें और ये वीडियो में क्या होने वाला है। तो ये वीडियो में हम बनाने वाले हैं अपना खुद का घर, वो भी without using any creative mode. Because creative mode में कुछ भी घर पर बनाना काफ़ी इजी होता है, क्योंकि आपको पहले से ही वो सामान आपके पास होता है। पर वही अगर आप क्रिएटिव मोड में बनाओ तो आपके पास सामान नहीं होता, आपको ऐसा घर बनाना पड़ता है जो दिखने में भी अच्छा हो और उसमें कम सामान लगे एंड वो सामान लगे जो आपके पास अवेलेबल है। तो मेरे पास तो रॉक की कोई नहीं कमी है, because मैं मेरा जो पिछला वीडियो था जिसमें मैंने माइनिंग किया था डायमंड ढूँढने के लिए, तो मुझे टोटल छः डायमंड मिले थे एंड मैंने इतनी माइनिंग की थी जिसकी वजह से मुझे पत्थरों की कोई कमी नहीं है, रॉक की मुझे कोई कमी नहीं है। और रही बात इस वीडियो की, तो गाइस अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना। लिटरली आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगेगा क्योंकि काफ़ी मेहनत की है मैंने इस घर बनाने में। तो अब मैंने चारों तरफ से ब्लॉक लगा दिए हैं, आप देख सकते हो। अब मुझे करना है फ्लोरिंग का काम। तो आप देख सकते हो मैं फटाफट से तोड़ रहा हूँ, बट तभी मुझे याद आता है कि नीचे लगाने के लिए मेरे पास वुड नहीं है, यानी कि प्लैंक, वुड प्लैंक नहीं है मेरे पास। तो मैं लिटरली सारे सामान उठा लेता हूँ अपने टूल्स एंड मैं फटाफट से जाता हूँ लकड़ियाँ काटने। एंड ये रहा मेरा एक्स एंड मैं फटाफट से सारी लकड़ियाँ काटना शुरू करता हूँ। तो ये सीन मैंने थोड़ा स्पीड किया है क्योंकि लकड़ियाँ काटते हुए देखना मुझे खुद अच्छा नहीं लगता किसी और के वीडियोस में, और शिकार तो हम करते रहेंगे क्योंकि हमें खाने की ज़रूरत है। एंड गाइज मैं आपको पिछले वीडियो में बताना भूल गया था कि ये ट्रेडर से मुझे एमरल्ड मिला था और किसके बदले पता है, कोल के। एंड कोल आपके भाई के पास अंधा पड़ा है, अंधा कोल पड़ा है। एंड मेरे पास कुछ चार एमरल्ड पड़े हैं एंड छः डायमंड। तो मैं फटाफट से अपने क्राफ्टिंग टेबल के पास आया एंड मैंने वुडन प्लैंक बना लिए, बट इतने से प्लैंक से मेरा तो कुछ नहीं होने वाला है भाई, क्योंकि वो जगह थोड़ा एरिया बड़ा है। तो इसके लिए हमें थोड़ी और लकड़ियाँ काटनी पड़ेगी। एंड ये चीज़ मैं स्पीड में दिखा रहा हूँ और हम फटाफट से इस बार बहुत सारी लकड़ियाँ काट लेंगे क्योंकि हमें बार बार यहाँ आना ना पड़े, क्योंकि बार बार लकड़ियाँ काटने आना एंड बार बार जाके वहाँ वुडन प्लैंक बनाना काफ़ी बोरिंग सा काम है। तो मैं फटाफट से सारी लकड़ियाँ काट चुका हूँ, आप देख सकते हो। एंड uh, बीच में मेरा हंगर काफ़ी कम हो गया था, इसलिए मैंने फटाफट से मीट खा लिया है। एंड हम चल रहे हैं इस बार फिर से अपना वुडन प्लैंक बनाने। तो फटाफट से हम जाके अपना वुडन प्लैंक बनाएंगे। आप जाके लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और पिछले वाले वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो ये रहा मेरा माइनिंग का जोन, यहाँ मैं माइनिंग करता हूँ। तो अगर आपने मेरा पिछला वीडियो नहीं देखा है तो जाइए देखिए एंड पिछला वीडियो भी लाइक कीजिए और ये तो करिए ही, ज़रूर करिए। तो आप देख सकते हो मैंने कुछ जिसे भी देख रहा हूँ मैं नॉर्मली अपना फूड भी इकट्ठा करते रह रहा हूँ एंड सारे काम साथ में करने पड़ रहे हैं।
एंड गाइज अभी मुझे बनाना है अपना वुडन प्लैंक, क्योंकि वुडन प्लैंक बनाने के लिए ही मैं मेन आया था इधर। तो मैं फटाफट से अपना हंगर भर लूँगा एंड फटाफट से मैं वुडन प्लैंक बनाना शुरू करता हूँ। तो मुझे टोटल वुडन प्लैंक मिले हैं 64 एंड 28 एंड इससे मुझे मिले हैं 48 वुडन प्लैंक। तो फटाफट से हम जाते हैं अपने घर में एंड फ्लोरिंग का काम करते हैं शुरू। तो ये कौन लगा के गया रे, मुझे ही हटाना पड़ेगा। फटाफट से मैंने हटा दिया ये एंड अब हम शुरू करेंगे अपना वुडन प्लैंक। तो मैं सोच रहा था ये कलर ज़्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि नॉर्मली हल्का कलर रहेगा एंड अच्छा लगेगा वुडन प्लैंक मतलब प्लैंक के लिए। तो आप देख सकते हो फटाफट से मैं यहाँ अपना काम शुरू कर चुका हूँ एंड फटाफट से ये काम ख़त्म हो गया है एंड अभी से ही काफ़ी अच्छा लग रहा है हमारा घर। तो गाइस देख सकते हो आप। एंड नेक्स्ट मुझे बनाना है खिड़की। तो मैं सोच रहा था कैसी खिड़की बनाऊं, कि सेंटर में बनाऊं, बट मैंने यहाँ एक सेंटर में बनाया, यहाँ भी एक सेंटर में, एंड यहाँ मैं सोच रहा था कि दो साइड साइड में बनाऊं। तो मैंने सारे ब्लॉक तोड़ दिए एंड मैंने इकट्ठा भी कर लिया अपने सारे ब्लॉक एंड फिर से मैं अपने खाना जमा करने के काम पे लग चुका हूँ। जितना हो सके उतना खाना जमा करना चाहिए मुझे, क्योंकि आप जानते ही हो अगर मेरा हंगर कम हुआ तो मेरी मूवमेंट स्लो हो जाएगी एंड मैं काफ़ी लेट मूव करूँगा। तो फटाफट से मैं अभी यहाँ पे आया हूँ क्या बनाने, दरवाज़ा, क्योंकि मुझे घर में दरवाज़ा लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल कितनी ज़्यादा चोरियाँ बढ़ गई हैं यहाँ। तो मैं यहाँ स्टेयर बनाया, वो भी बिन काम का स्टेयर्स। अब मैं बनाऊँगा यहाँ दरवाज़ा। तो मुझे जैसे ही तीन दरवाज़े मिले मैं फटाफट से गया एंड जाते ही मैंने वहाँ दरवाज़े लगा दिए। आप देख सकते हो कुछ इस तरह से। तो दरवाज़ा लग चुका है मेरे घर में एंड मेरा घर मतलब बना नहीं है बट बनना शुरू हो चुका है। तो मैं सोच रहा था उसके ऊपर अभी क्या लगाऊं, तो मुझे याद आया स्लैब्स। मैं सोच रहा था कि स्लैब्स बनाने का। तो स्लैब्स मेरे काफ़ी सारे स्लैब्स ले सकता हूँ मैं, क्योंकि काफ़ी सारा मेरे पास वुडन का ब्लॉक पड़ा है। तो इसके लिए मेरे पास काफ़ी सारे स्लैब्स आ जाएंगे। और आप ये देख सकते हो मैंने किस तरह से स्लैब्स लगाए। एंड स्लैब्स लगाते वक्त काफ़ी मुझे प्रॉब्लम हो रहा था, क्योंकि स्लैब्स लगाना काफ़ी हार्ड है। तो गाइस स्लैब्स लगाना पहले से हार्ड होता था, तो ये नॉर्मली हार्ड चीज़ है, बट अभी मैं आपको ज़्यादा पकाऊंगा नहीं, आप कीजिए वीडियो एंजॉय और मैं आपसे बात करूंगा स्लैब्स लगने के बाद।
सो गाइस बिना बेड के घर अधूरा रहता है तो मैंने सोचा कि मैं फटाफट से ऑरेंज वाला बेड लेके आऊँ और मेरे पास रेड कलर का बेड तो पहले से ही पड़ा था। तो मैंने फटाफट से अपना ऑरेंज कलर का बेड उठा लिया है एंड मैं, ये रही मेरी फ़र्स्ट नाइट वो भी मेरे खुद के बनाए हुए घर में। तो काफ़ी AMAZING फीलिंग है एंड काफ़ी मस्त सी फीलिंग है मतलब बता नहीं पा रहा हूँ इतनी भारी फीलिंग है, क्योंकि सर्वाइवल में घर बनाना काफ़ी हार्ड रहता है, सबको पता है क्योंकि आपके पास सामान नहीं होता, जैसे मैंने शुरुआत में बताया था। एंड uh, मेरे घर के सामने मुझे खाने मिल रहे, देखो क्या कर सकते हैं। तो फटाफट से मैं अपने घर में आ चुका हूँ। एंड मैं सोच रहा था कि मैं यहाँ क्राफ्टिंग टेबल रखा हूँ बट बेड को कैसे रखूँ, लेफ़्ट में रखूँ या राइट में रखूँ, बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा है अभी। पर देखते हैं कैसा रखना है। एंड समझ में नहीं आ रहा यार कैसे कहाँ क्या रखूँ। घर का ना इंटीरियर करना काफ़ी मुश्किल होता है MINECRAFT में, वो भी तब जब आपके पास सामान भी बहुत कम हो। तो गाइस मैं बाहर आ गया था कि कुछ विलेजर्स के घर में कुछ अच्छा खासा कुछ मिल जाए तो। तब मुझे यहाँ पे एक ट्रेडर दिखा एंड इसके पास काफ़ी बकवास सी डील थी जो मुझे कतई अच्छी नहीं लगी। एंड फिर मैं घर में आया हूँ देखने की कुछ अच्छा सा मिल जाए देखते। और फिर मुझे याद है कि लास्ट नाइट यहाँ एक क्रीपर ने मुझ पर अटैक किया था एंड देख सकते हो आप पीछे से घर। बट यहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छी डेकोरेशन करने टाइप सामान मिल गया है एंड इसका असली यूज़ मुझे नहीं पता। अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स पूरा का पूरा खाली है तो बता दीजिए इससे क्या होता है, वो भी MINECRAFT में। तो गाइस मैंने यहाँ लूटने के बाद मैं सोचा कि एक दो घर और चेक कर लूँ। तो फटाफट से मैं सोच रहा हूँ ऊपर जाता हूँ एंड यहाँ से जंप नहीं हुआ फ़र्स्ट टाइम एंड सेकंड हो गया। तो फटाफट से मैं अंदर चलता हूँ एंड एक साइड तो हॉपर है एंड एक साइड चेस्ट में एमरल्ड। मतलब ये घर में छोड़ कैसे दिया भाई? एमरल्ड था चेस्ट में लिटरली। यहाँ तो चेस्ट में ब्रेड ही मिलते हैं नॉर्मली, बट एमरल्ड मिल चुका है अभी मुझे चेस्ट में। तो फटाफट से हम और एक दो घर चेक करेंगे। तो मैं ऊपर वाले घर चेक करने आया था बट ऊपर वाले घर में भी कुछ नहीं था एंड मेरा पार्कोर एकदम फेल हो गया। तो मैं फटाफट से नीचे आऊँगा एंड मैं नीचे आते ही मुझे बेल दिख गया। चलो बेल ले लिया है मैंने। एंड ये नीचे यार ये कंट्रोल भी ना यहाँ वहाँ दब जाता है, कभी भी कुछ भी हो जाता है इससे। तो फटाफट से मैं अभी एक और दो अपने घर में जाके ये लगा दूंगा एंड ये लग गया मेरा बेल एंड अंदर जाके मैं रखूँगा अपना सामान, यानी कि वो। बट उससे पहले मुझे ये वूल तोड़ना था क्योंकि ये वूल बहुत ही बेकार दिख रहा है घर में। एंड इसको लगाना है मुझे बेरिंग स्टैंड को, तो मैंने लगा दिया है एंड उसके नीचे मैंने स्लैब रख दिया है, तो थोड़ा नॉर्मल लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि हाँ ठीक है चलो। मैं फिर से आ गया था कुछ सामान ढूंढने, तो मुझे ये वाले घर में मिलता है ब्लास्ट इसका कुछ नाम है, क्या है, ब्लास्ट फेरेंस करके कुछ इसका नाम है वो। एंड एक काफ़ी अच्छा सा पत्थर ब्लॉक टाइप में मिलता है, तो मैं दोनों रख लेता हूँ। एंड मैं एक और घर में आता हूँ तो यहाँ मुझे मिलता है मैप वाला टेबल, तो मैं ये भी रख लेता हूँ। एंड मैं यहाँ से भी फटाफट निकलता हूँ, अपने घर में जाके रखना है मुझे अभी सारा सामान, इंटीरियर डिज़ाइन करना है भाई, बहुत खाने का काम नहीं है वो, जैसे ये खा रहा हूँ मैं कब से। तो मैं फटाफट से अपने घर जाऊँगा एंड देखूँगा कि क्या कैसे डिज़ाइन करूँगा, बट उससे पहले इसको तो नहीं छोड़ूंगा। ब्राउन कलर की काफ़ी ज़्यादा शिप दिखी आज, मतलब दो तीन शिप दिख गई। तो गाइस फटाफट से मैं अपना सामान रेनोवेट करूँगा, मतलब सामान अंदर सेट करूँगा कि क्या कैसे रखना है। तो आप देख सकते हो ये क्राफ्टिंग टेबल है एंड ये था मेरा चेस्ट जो मैं पहले ही लेके आ गया था। वो क्लिप भी मैं आपको दिखाने वाला था, बट वो क्लिप का ये सीन हो गया कि वो क्लिप ही डिलीट हो गया। That's why मैं आपको वो क्लिप नहीं दिखा सकता या नहीं दिखा पा रहा, एक ही बात है वो। एंड एंड काफ़ी ज़्यादा अंधेरा दिख रहा है घर में, तो मैं फटाफट से अपने टॉर्च लगाऊँ क्योंकि घर और अंधेरा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो देख सकते हो आप मैंने कितना बेहतरीन घर बनाया है। एंड ये रेड वाला बेड मेरे पास पहले से ही था, एक विलेजर के घर से ही लिया था मैंने ये। एंड ये ब्लॉक में सोच रहा था कहाँ लगाऊँ, तब मुझे एक मतलब नॉर्मली कोने में मैंने इसे रख दिया। एंड मुझे बनाना है अभी सबसे पहले स्मोकर और फर्नेस। तो मैं पहले फर्नेस बना लूँगा एंड स्मोकर के लिए मुझे ब्लॉक लगेंगे, लकड़ी के लॉग, तो मैं फटाफट से जाके वो तोड़ूंगा। बट उससे पहले मुझे सोना पड़ेगा क्योंकि अगर मैं रात में निकला तो गाइस लिटरली मेरी बैंड बज जाएगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ स्केलेटन की आवाज़ आ रही है। एक सेकेंड आ गया, इसे छोड़ेंगे नहीं, रुको इसे अंदर आने दो, इसकी बराबर बैंड बजाएंगे। तो फटाफट से मैंने अपना स्वॉर्ड रख लिया है, दरवाज़ा खोला एंड ए भाई भाई रुक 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 रुक, मर गया। अच्छा हुआ, ऐसा तो लगा यार ये तो जान ही ले लेगा। तो मैं फिर से अंदर आ चुका हूँ एंड uh, मैं लकड़ी का लॉग लेने गया था एंड आप देख सकते हो मैंने लकड़ी का लॉग लेके आ गया एंड स्मोकर भी मेरा बन चुका है। तो मैं फटाफट से अपना स्मोकर यहाँ रखूँगा और काफ़ी अच्छा दिख रहा है यार घर, अभी एकदम भरा भरा लग रहा है। चलो फर्स्ट टाइम अपने स्मोकर में कुछ पकाते हैं। तो मैंने उसमें मीट रख दिया है एंड आप देख सकते हो खाना भी काफ़ी अच्छा बनना शुरू हो गया है। एंड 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 आपने अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो वीडियो लाइक ज़रूर करना, हर बार बोलना पड़ता है। तो ये साइड रहा मैप एंड ये साइड है मेरा फर्नेस। आप देख सकते हो मैं फर्नेस लगाऊंगा अभी थोड़ी देर में, बट उससे पहले मैं देख रहा हूँ मेरा फूड कुक्ड हो चुका है। एंड कुक्ड वाले फूड से लिटरली आपका तीन हंगर भर जाता है, मतलब कितना ज़्यादा सही है। तो यहाँ मैं रखूँगा अपना फर्नेस। ये कहाँ रख दिया यार, तो यहाँ मैं रख दिया अपना फर्नेस एंड देख सकते हो आप, मेरा घर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। मतलब पूरी तरह से तैयार हो चुका है। एंड मुझे एक चेस्ट रखने का सोच रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये सब थोड़ा खाली खाली दिख रहा है। तो सेंटर में एक चेस्ट एंड गाइस यहाँ ये चेस्ट में मैं अपना खाना रखूँगा, क्योंकि खाने के लिए एक अलग से चेस्ट रखूँगा मैं। तो मैं फटाफट से मुझे घोड़ा ढूंढना था तो मैं घोड़ा ढूँढने के लिए मैं काफ़ी इधर उधर ढूंढा, बट वो घुमा फिरा के मेरे इधर ही था। मतलब कहते हैं ना, बगल में छोरा और शहर में ढिंडोरा वाला सीन हो गया। तो मैं फटाफट से इसे पकड़ के अपने इधर रखूँगा, क्योंकि पशुपालन के हम भाई बहुत बड़े वो हैं फ़ैन। तो हम फटाफट से घोड़े को लेके आ गए एंड इसके पास बिल्कुल भी ढंग का डील है ही नहीं। मैं बार बार पता नहीं इससे क्यों मिल रहा हूँ और ये मेरे घर के अंदर क्या कर रहा है मुझे ये भी नहीं समझ आया। तो फटाफट से इसको अपने घर से भगाते हैं। और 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 आप देख सकते हैं मेरे पास कितना एमरल्ड है, छः एमरल्ड हो गया, पहले चार था, वहाँ से दो मिला एंड छः डायमंड है मेरे पास। तो गाइस उसको मैंने अपने घर से भगा दिया है एंड मैं दो मिनट के लिए बाहर आके अपने घोड़े को यहाँ बांध देता हूँ पहले। तो गाइस आप देख सकते हो घर बाहर से थोड़ा नॉर्मली दिख रहा है, मतलब ठीक ठाक, बट अंदर से घर का कोई मुकाबला नहीं है। अंदर से घर काफ़ी अच्छा बना है। एंड मैंने कैरेक्टर चेंज कर दिया, लड़के वाला कैरेक्टर मुझे अच्छा नहीं लगा इसके लिए। तो आप देख सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए।